प्रिय छात्रों, आज की संस्कृत कक्षा में आप सभी का हार्दिक अभिनंदन एवं स्वागत है। आज हम अपनी भास्वती पाठ्यपुस्तक का ग्यारहवां पाठ पढ़ेंगे, जिसका शीर्षक है स मे प्रियः। क्या शीर्षक है प्रिय छात्रों? स मे प्रियः। प्रिय छात्रों, आप अपनी कलम और कॉपी रखेंगे, क्योंकि मैं जहां आपको शाब्दिक अर्थ बताऊंगा वहीं व्याकरण से भी परिचित करवाऊंगा, समासों से भी परिचित करवाऊंगा, संधियों से भी परिचित करवाऊंगा, प्रत्ययों का भी ज्ञान दूंगा। इसीलिए आप साथ-साथ में अपनी ये सब बातें व्याकरण संबंधी लिखते रहेंगे। हम कह रहे थे पाठ का नाम है स मे प्रियः, वह मेरा प्यारा है। व्याकरण की दृष्टि से कभी-कभी मैं को पूर्व में दे देते हैं तो वह अशुद्धि बन जाता है, तो बीच में ही मैं का प्रयोग होता है और मैं का अर्थ है मेरे लिए और मैं का अर्थ है मेरा। चतुर्थी के अर्थ को भी देता है और षष्ठी के अर्थ को भी देता है। भगवान श्री कृष्ण कह रहे हैं, हम आगे आपको विस्तार से बताएंगे। स मे, स मे प्रिय वचन भगवान श्री कृष्ण का है और ये कहाँ का है? बारहवां अध्याय है और श्रीमद् भगवत गीता ये एक महान ग्रंथ है। भारत के लिए ही नहीं अपितु विश्व के लिए श्रीमद् भगवत गीता का बहुत महत्व है। श्रीमद् भगवत गीता के रचयिता जो रहे हैं उनका पूरा नाम है महर्षि वेदव्यास। और अधिक विस्तार में जाएंगे तो श्री कृष्ण द्वैपायन महर्षि वेदव्यास। प्रिय छात्रों, यहाँ एक शब्द आया है महर्षि, संधि छेद इसमें होगा महाऋषि। यहाँ गुण संधि का नियम प्रयोग किया गया है। ए आ से परे जब री होगी, ऋषि की री होगी या ऋतु की री होगी तो अर हो जाएगा। अगर ए आ से परे ऋषि और ऋतु की री को छोड़ करके अन्य कोई री होगी तो वहां पर आर हो जाएगा। जैसे सुख जमारित सुखार्थ, दुख जमारित दुखार्थ है। लेकिन महर्षि, सप्तर्षि, देवर्षि, नारद ऋषि, राजर्षि आदि सब के अंदर अरगुण होगा। आइए हम आगे बढ़ते हैं। श्रीमद् भगवत गीता है क्या? इतना महत्व इसको क्यों दिया गया?
आप जानिए, इसके अंदर जैसे हमारी भारत के भूभाग पर गंगा, यमुना, सरस्वती तीन नदियाँ बहती हैं, उसी प्रकार इसके अंदर तीन योग महत्वपूर्ण है, भक्ति, ज्ञान और कर्म। आज का जो पाठ है भक्ति योग आधारित है। विद्वानों और मनीषियों का मानना है अगर किसी ने भक्ति योग पा लिया तो उसे कर्म योग की और ज्ञान योग की आवश्यकता नहीं है। अंततः भक्ति योग के माध्यम से ही भगवान योग योगेश्वर कृष्ण तक या परब्रह्म परमात्मा पहुंचने का एकमात्र रास्ता और सरल रास्ता, और उसमें भी दो रास्ते जैसे कि इस पाठ में बताए जाएंगे, सगुण साकार और निराकार। जो प्रभु अपनी डंके की चोट बात कह रहे हैं वह सगुण साकार के लिए कह रहे हैं। अगर जो साकार की उपासना करता है वह व्यक्ति शीघ्र ही मेरे तक पहुंच सकता है, क्योंकि सगुण के अंदर प्रेम भक्ति का प्रभाव बढ़ जाता है। तो यहाँ पर भक्ति योग का वर्णन किया गया है। यह भक्ति योग का वर्णन हमें क्या सिखाना चाहता है, क्या करना चाहता है? जब तक समर्पण नहीं होता तब तक भक्ति नहीं होती। समर्पण का अर्थ है सर्वस्व त्याग। भगवान ने कहा, अगर तू, जैसा कि प्रभु ने कहा है गीता में, यदक्रोशि यदस्नासि यज्जुहोषि ददासि यत् यत् तपस्यसि कौन्तेय तत्कुरुष्व मदर्पणम। गीता का सार ही प्रभु ने दे दिया। जब कुछ भी समझ नहीं आया अर्जुन को तो भगवान ने कहा कुछ भी नहीं कर सकता तो इतना करो, यदक्रोशि, जो कुछ करते हो ये मानो कि मैं प्रभु के लिए कर रहा हूं। यदाश्नासि, और जो तुम खाते हो वह भी प्रभु के लिए खाते हो। यदक्रोशि यदस्नासि यज्जुहोषि, जुहोषि का अर्थ है अपने हाथों के द्वारा देना करना। यज्जुहोषि ददासि यत्, और दे रहे हो। यत् तपस्यसि, और जो शरीर से कष्ट उठा रहे हो। तत्कुरुष्व मदर्पणम, मेरे चरणों में भेंट कर दे, मेरे लिए समर्पित कर दे, ये सब तुम तुम्हारे लिए कर रहा हूँ और किसी के लिए नहीं कर रहा हूँ, तो तेरा भक्ति योग सिद्ध हो जाएगा। तो आइए प्रिय छात्रों, ये विशेषता है पाठ हमें शिक्षा देता है अकी मैं अपने समाज के लिए, अपने देश के लिए, अपने घर के लिए और विशेषतः अपनी आत्मा को उन्नत बनाने के लिए त्याग को अपनाना पड़ेगा। और इस पाठ का एक सूत्र है, नास्ति त्यागात परम सुखम, त्यागात शांति अनंतरम। त्याग से बड़ा सुख नहीं है और ज्यों ही व्यक्ति ने त्याग किया त्यों ही शांति प्राप्त हो जाती है। प्रत्येक जो मनुष्य है वह शांति चाहता है, लेकिन शांति का एकमात्र उपाय त्याग है। जब तक वो त्याग नहीं करेगा तब तक उसे शांति नहीं मिलेगी। प्रिय छात्रों, अभी आपने पाठ का परिचय जाना। मैं कुछ बात और गीता के संबंध में एक पंक्ति में कह देना चाहता हूँ। गीता महर्षि वेदव्यास द्वारा लिखे गए महान ग्रंथ महाभारत का एक अंश है और वह अंश है भीष्म पर्व के नाम से प्रसिद्ध और उसी के सत्रह अध्यायों को गीता के नाम से संबोधित किया जाता है। गीता में 700 श्लोक हैं, 18 अध्याय हैं, 18 अध्याय में 18 योग हैं। विशेषतः तीन योग बहुत विस्तार से और मनुष्य कल्याण के लिए प्रभु ने कहे हैं। आइए हम उन्हीं को भक्ति योग को पढ़ते हैं। आज भक्ति योग पढ़ेंगे और पहले श्लोकों का उच्चारण होगा, आप उच्चारण को देखेंगे, साथ साथ मेरे गुनगुनाएंगे और उसके साथ साथ हम आपको शाब्दिक अर्थ भी बताएंगे और व्याकरण भी उससे परिचय करवाएंगे। आइए हम अपने पाठ की ओर बढ़ते हैं। प्रिय छात्रों, हम उच्चारण करते हैं, किस प्रकार से उच्चारण करना होता है। आइए, ये अनुष्टुप छंद के उदाहरण हैं और अनुष्टुप छंद को बताया गया है कि जब आठ वर्ण हो जाएं तो हम कुछ श्वास भर लें और फिर आठ के बाद फिर आठ के बाद फिर, मतलब कहने का तात्पर्य है आठ चौक बत्तीस, बत्तीस वर्ण है इसके अंदर। अनुष्टुप छंद का ये उदाहरण है। आइए कैसे इसको बोला जाता है, उच्चारण किया जाता है, आदर्श वाचन। क्लेशोधिकतर तेषाम अव्यक्ता शक्तचेतसाम अव्यक्ता हि गतिर्दुःखम देहवद्भिरवाप्यते। फिर से सुन ले, क्लेशो अधिकतर तेषाम अव्यक्ता शक्तचेतसाम अव्यक्ता हि गतिर्दुःखम देहवद्भिरवाप्यते। हम संधि छेद के साथ पढ़ेंगे। क्लेशः अधिकतरः तेषाम अव्यक्त आसक्त चेतसाम अव्यक्ता ही गति दुखम देहवद भी और अवाप्यते। अवाप्यते में भी अव और आप लट लकार प्रथम पुरुष एक वचन है। क्लेश का अर्थ होता कष्ट, तकलीफ या दुख, अधिकतर अधिक होता है। तेषाम उन लोगों को, अव्यक्त, अव्यक्त का अर्थ है जो दिखाई नहीं देता, स्पष्ट नहीं है। स्पष्ट का मतलब निराकार, जिसका कोई रूप नहीं है। क्योंकि हमने आपको बताया इस पाठ के अंदर साकार भक्ति और निराकार भक्ति के संबंध में बताया गया है। तो व्यक्त का अर्थ प्रिय छात्रों आप समझोगे साकार और अव्यक्त का अर्थ समझेंगे निराकार। जो व्यक्ति अव्यक्त के अंदर आसक्त, आसक्त का अर्थ होता है चिपकना, उसके साथ लगना, उसको अपनाना, चेतसाम मन जिनका, जिन व्यक्तियों का निराकार ब्रह्म में मन लग गया है उन्हें भक्ति करने में अधिक कष्ट होता है। ये कहा। अव्यक्ता ही जो निराकार की भक्ति करते हैं उन्हें गति दुखम, गति माने प्रगति, उन्नति, भक्ति की ओर चलना, तो गति माने चाल भी होती है। यहाँ गति का अर्थ है प्रगति। प्रगति किसमें? भक्ति के मार्ग में। भक्ति के मार्ग की ओर बढ़ना। जो अव्यक्त के अंदर लगे हुए हैं, अव्यक्त का अर्थ है निराकार। भगवान की निराकार भक्ति करते हैं, उनको देहवद भी, देह शब्द से, देह शब्द से आपको मतुप प्रत्यय हुआ और जैसे शक्तिमान शक्तिमंत शक्तिमंत रूप चलेगा, उसी प्रकार देहवान देहवंत देहवंत रूप चलेगा और तृतीया विभक्ति के बहुवचन में पहुंच जाएंगे। तो ये कर्मवाच्य का वाक्य बना गया है कवि द्वारा। जिन्होंने देह धारण की है वे व्यक्ति अव्यक्त के भक्ति करने पर अपने गंतव्य में, अपने मार्ग में अत्यधिक कष्ट को प्राप्त करते हैं। आइए हम इसका परीक्षा उपयोगी अर्थ, सरलार्थ कैसे लिखेंगे उसको जान लें और आप उसे लिख भी लें साथ साथ। भगवान ने कहा, जिन मनुष्यों ने देह धारण की है और देह धारण करके जो अव्यक्त की अर्थात निराकार की उपासना में अपने मन को लगा चुके हैं, उनको भक्ति योग के मार्ग में बहुत अधिक कष्ट प्राप्त करना पड़ता है। मतलब आसानी से वो पर ब्रह्म परमात्मा तक नहीं पहुंच सकते, भक्ति को नहीं पा सकते, कष्ट से पाते हैं और सरलता से तो साकार स्वरूप का ध्यान करने वाले पाते हैं। तो समझ पाए? आइए हम अगले श्लोक की ओर बढ़ते हैं और इसका उच्चारण देखते हैं। आप भी गुनगुनाएंगे। ये तु सर्वाणि कर्माणि मयि सन्न्यस्य मत्परः अनन्येनैव योगेन माम ध्यायन्त उपासते। बहुत ही सुंदर बात वेद व्यास जी ने कही है, भगवान के श्रीमुख से कहलाई है। ये तू जो लोग तो सर्वाणि कर्माणि हर तरह के कार्यों को, मई मुझ में, परमात्मा कह रहे हैं अर्जुन के माध्यम से भक्त को, सम्मुख तो अर्जुन है, तो अर्जुन से समझाते हुए कह रहे हैं भक्ति योग के बारे में, ये तू जो लोग तो सर्वाणि कर्माणि, ये नपुंसकलिंग का रूप है, कर्म कर्मणि कर्माणि, और यहाँ हो गया अगर हम समस्त पद करें तो सर्वकर्माणि हो जाएगा और विग्रह करेंगे तो सर्वाणि कर्माणि। आपको लिख लेना चाहिए, सर्वाणि कर्माणि का शब्द पद एक पद क्या बनेगा, समस्त पद सर्वकर्माणि, और इसको विग्रह सर्वाणि कर्माणि, नाम कर्मधारय। मई अस्मद शब्द का सप्तमी विभक्ति का एक वचन है मुझ में, संन्यास्य, इस बात को छात्र बहुत आसानी से समझते हैं, क्रिकेट खेलते हैं तो संन्यास ले लिया, संन्यास माने त्याग दिया, छोड़ दिया, दूर हो गया, तो संन्यास्य मत परा, संन्यास्य का अर्थ है त्याग दिया है, और मत परा मेरे अधीन हो गए हैं, मेरे गुलाम हो गए हैं। जिन लोगों ने समस्त कर्मों को त्याग दिया, और मेरे अधीन हो गए। अनन्य योगेन, अनन्य मतलब अन्य का चिंतन न करना अनन्य होता, दूसरे का चिंतन न करना, किसी भी सांसारिक वस्तु का या प्राणी का चिंतन न करके किसका चिंतन करना, भगु भगवान के स्वरूप का ही चिंतन करना। अनन्य नैव अनन्येन, ये तृतीया होगी, एव अलग हो गया, वृद्धि संधि का उदाहरण हो गया। वृद्धि संधि कैसे लगेगी, ए आ से परे ए आई होगा तो आई, ए आ से परे ओ ओ होगा तो औ, और ए आ से परे मैंने बताया ऋषि और ऋतु की मात्रा न हो री की तो आर हो जाएगा। आइए वृद्धि संधि होगी। योगे न, योग माने भक्ति से, और वो योग कौन सा है, समत्व, अपने पराये के भेद को भूल जाना, ये योग है। क्योंकि भगवान ने कहा है गीता में समत्वम योग मुच्यते, समता ही योग है। जब तक अपने पराये का भेद नहीं छूटता तो योग नहीं बनता। तो कहते हैं अपने पराये के भेद को छोड़ करके केवल मेरे को ही जो पूजा करते हैं, माम ध्यायन्तः उपासते, मेरी ही उपासना करते हैं। इसका अर्थ अगले श्लोक से भी जुड़ेगा। प्रिय छात्रों, हम दूसरे श्लोक को पढ़ करके ही पूर्व श्लोक के अर्थ को उसके साथ जोड़ पाएंगे। और दूसरा श्लोक हमें अर्थ को कहता है, मय्येव मन आधत्स्व मयि बुद्धि निवेशय निवसिष्यसि मय्येव अत ऊर्ध्वं न संशय। प्रिय छात्रों, हम आपको बता रहे हैं कि प्रथम श्लोक का अर्थ दूसरे श्लोक के साथ जोड़ करके ही जान पाएंगे। जैसा कि इसमें कहा गया है, मयि एव, मुझ में ही, मन आधत्स्व, मन लगा ले। प्रभु कह रहे हैं भक्त से कि भक्त मेरे ही में मन लगा ले, मई बुद्धि निवेश है, और मेरे ही अंदर अपनी बुद्धि को टिका ले, स्थिर कर ले। निवशिष्यसि मय्येव, और इस प्रकार से जब वो व्यवहार करेगा तो मुझ में ही निवास करेगा। अतः ऊर्ध्वम न संशय, इसमें संदेह करने की या इसके बाद संदेह करने का कोई अवसर ही नहीं रह जाता है। ये बताना चाहा प्रभु ने। जैसे कि हमने आपको बताया कि जो व्यक्ति सभी कर्मों का त्याग करके मेरे अधीन होकर के अनन्य भक्ति योग में को मेरा ध्यान करते हुए मुझ में मन लगाया हुआ, मेरे में बुद्धि लगाया हुआ व्यक्ति मेरे में ही बस जाएगा, अर्थात उस आत्मा और परमात्मा का भेद मिट जाएगा। इसके बाद संदेह करने की कोई जरूरत ही नहीं है। समझ पाए आप? अर्थात हर चीज प्रभु के लिए समर्पित करने के लिए प्रभु ने कहा, अगर तुझे मेरे अंदर मिलना है और मेरा ही बनना है तो तू हर कार्य मेरे लिए समर्पित कर दे। आइए हम अगले श्लोक को पढ़ते हैं, किस प्रकार से महर्षि वेदव्यास ने पिरोया है इसे।
संयमेन्द्रियग्रामं सर्वत्र समबुद्धय ते प्राप्नुवन्ति मामेव सर्वभूतहिते रथः। संयम्य, सम उपसर्ग, नी उपसर्ग, यम धातु और ल्यप प्रत्यय, इसको जोड़ेंगे तो बनेगा संयम्य। इंद्रिय ग्रामम, यहाँ ग्राम अर्थ समूह का है, इंद्रियों के समूह को। प्रिय छात्रों, हम इंद्रियों के बारे में बता रहे हैं। इंद्रियां दस हैं और दस का दो जगह विभाजन किया गया, एक को कर्मेंद्रिय और कुछ को ज्ञानेंद्रिय, मतलब पांच ज्ञानेंद्रिय और पांच कर्मेंद्रिय हैं। जैसा आप देख रहे हैं, मैं इशारे के द्वारा आपको बता रहा हूं कि मैंने ये कान पे हाथ रखा और ये कहा कर्णेंद्रिय, और मैंने अब ये जीभ पे हाथ रखा, तो यहाँ मैंने हाथ लगा तो इसको टू इन वन कहते हैं। ये रसना है, रस को चखेगी तो रसना, ये ज्ञान कर रही है, और जब बोलेगी तो ये वाक इंद्रिय है, और नाक पे रखा तो ये घ्राणेंद्रिय है, और आंख पे रखा तो ये चक्षु इंद्रिय बोलते हैं, चक्षु इंद्रिय, और ये त्वकेंद्रिय है, ये जो चमड़ी है पूरे शरीर पर, इसको त्वच बोलते हैं। ये पांच इंद्रियां हमें ज्ञान करवाती हैं, और हाथ पैर पानी और मल के त्याग की इंद्रियां, और एक मैंने बता दी टू इन वन, तो आप समझ गए, हाथ पैर लिंग गुदा और वाणी, जैसे रसना जिसे बोलते हैं, और कान नाक आंख चमड़ी और वाणी, ये ज्ञानेंद्रिय। तो आइए हम आगे बढ़ते हैं। इन सब को, इन सब के समूह को काबू में करके सर्वत्र संबुद्ध है, और जितने भी इस जगत में प्राणी हैं, सर्वत्र माने सब जगह, समबुद्ध है, समान बुद्धि रख करके, अर्थात दूसरा कोई है ही नहीं, है तो भगवान श्री कृष्ण ही है, श्री कृष्ण से भिन्न कुछ नहीं है, ऐसा मान करके प्राप्नुवन्ति मामेव। सर्वभूत हिते रता, ये भी एक शब्द है। सभी भूत माने प्राणियों में और हित माने भले में, रता माने लगा हुआ, जिसका स्वभाव प्रत्येक प्राणी का हित करने का है। उन्होंने तीन बातें कही इसमें, अपनी इंद्रियों को जिसने काबू कर लिया, अपना दिमाग मेरे में लगा दिया, और सभी प्राणियों को जो हित चाहता है, तो फिर भगवान कहते हैं मामेव प्राप्नुवन्ति। ऐसा स्वभाव हो जाएगा तो उस व्यक्ति का वो मेरे को ही प्राप्त कर लेगा। तो प्रभु को प्राप्त करने का बड़ा सरल तरीका बता दिया कि भाई समर्पण कर दो, दंडवत प्रणाम कर दो, बस जो कुछ कर रहे हो, जो कुछ हो रहा है तुम कर रहे हो, मैं कुछ नहीं, क्योंकि हम तो उसकी कठपुतली हैं। आइए हम आगे पढ़ते हैं। अथ चित्तम समाधातुम न शक्नोषि मयि स्थिरम। क्या पढ़ा? अथ चित्तम समाधातुम न शक्नोषि मयि स्थिरम अभ्यास योगेन ततो माम इच्छाप्तुम न धनंजय। प्रिय छात्रों, अथ चित्तम समाधातुम न शक्नोषि मयि स्थिरम अभ्यास योगेन ततः माम इच्छाप्तुम धनंजय। भगवान ने कहा, धनंजय अर्जुन का ही एक पर्यायवाची है, हे अर्जुन क्या करना है तुझे मेरे तक पहुंचने के लिए? आइए सुनो। अथ चित्तम समाधातुम, अब कहते हैं कि मान लो तैने अपने वश में करने में तो असमर्थ है। यहाँ लिखा अथ, इसके बाद जैसा तरीका बताया प्रभु ने, अपनी इंद्रियों को काबू में कर, सब में समान बुद्धि रख, सबका भला कर, ऐसी क्रियाएं मान लो तू नहीं कर सकता है तो मेरे को कैसे प्राप्त हुए? फिर और सरलता पर आ रहे हैं भगवान और बोले, हे धनंजय, अर्जुन संबोधन है क्या, चित्तम समाधातुम न शक्नोषि, अगर तू अपने मन को, चित्त माने मन को, समाधातुम काबू करने में न शक्नोषि समर्थ नहीं है, मयि स्थिरम, और मेरे में टिकाने में समर्थ नहीं है, ना तो तेरा मन तेरे वश में हो रहा है, ना तू अपना मन मेरे लिए समर्पित कर रहा है, तो क्या करे? अभ्यास योगे न ततो माम इच्छाप्तुम, तो तू क्या कर सकता है? भक्ति योग के माध्यम से तू जो मेरी मूर्त है, जो साकार स्वरूप है, उसको पाने के लिए तू अभ्यास कर। अभ्यास योग का अर्थ क्या होता है? मन, बुद्धि, वचन सब कुछ प्रभु में लगा देना, ये अभ्यास योग, ये भक्ति योग है। तो भगवान कहते हैं कि सब, सब कुछ मेरे में लगा दे तो तू इस तरीके से भी मुझे प्राप्त करने में समर्थ हो सकता है। तो किस प्रकार से लिखेंगे आप अपनी परीक्षा में? भगवान ने कहा, हे अर्जुन, अगर तू मेरे द्वारा पहले बताई गई क्रियाओं को करने में असमर्थ है, अपने मन को भी तू स्थिर नहीं कर सकता है या मेरे में भी नहीं लगा सकता है, तो तू मेरे सगुण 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 स्वरूप का चिंतन करे, इस प्रकार से तू मुझे पाने में समर्थ हो सकता है। भगवान कितनी सरलता से अर्जुन को समझा रहे हैं कि वो समझ जाए और अपने कार्य से विमुख ना हो। प्रभु का एक ही उद्देश्य है। और देखिए कितनी सरलता पर आ गए प्रभु। श्रेयो हि ज्ञानम अभ्यासात् ज्ञानात् ध्यानम विशिष्यते, ध्यानात् कर्म फल त्याग, त्यागात् शांति निरंतरम। प्रभु ने बहुत सुंदर बताया हा कि श्रेय ही, ये श्रेय शब्द है, श्रेय श्रेयसी श्रेयांसी नपुंसकलिंग शब्द है, और यहाँ विसर्ग संधि के नियम का पालन किया गया है। विसर्गों को ओ हो जाता है जब किसी वर्ग का तीसरा चौथा पांचवा य र ल व है ये वर्ण हो तो, तो श्रेय जमा ही, श्रेय धन ही, श्रेयो ही। फिर आगे कहा ज्ञानम ज्ञान, अभ्यासात, फिर कहा अज्ञानात, फिर कहा ध्यानम विशिष्यते, फिर कहा ध्यानात कर्म फल त्याग, और फिर कहा त्यागात शांति अनंतरम। एक एक सीढ़ी चढ़ते हुए भगवान बड़ी सरलता की ओर अर्जुन को ले जा रहे हैं। तेरे लिए किस प्रकार से कल्याण की बात है। ज्ञान से अभ्यास श्रेष्ठ। किसी चीज़ को समझने से, किसी चीज़ को बार बार अभ्यास करना ये ज़रूरी है। और अभ्यासा ज्ञानात ध्यानम विशिष्यते। यहाँ कहा गया प्रिय छात्रों, दे श्रेयो ही ज्ञानम अभ्यासात, अभ्यास से ज्ञान श्रेष्ठ है। और ज्ञानात ध्यानम, ज्ञान से ध्यान श्रेष्ठ है मतलब चिंतन मनन, उसका बार बार स्वरूप का अंतर मन में ध्यान करना विशिष्यते विशेष कहा गया है। समझ पाए आप? हमने कहा ज्ञान अभ्यास से श्रेष्ठ है और ज्ञान से ध्यान श्रेष्ठ है और फिर ध्यानात कर्म फल त्याग। ध्यान से भी कर्म के फल का त्याग, ये गीता का एक विशेष उद्देश्य और विशेष शिक्षा है, जिसको एक निरक्षर व्यक्ति भी जानता और समझता है। किस प्रकार से कहा है? सब बोलते हैं इस श्लोक को, कर्मण्येवाधिकारस्ते मा फलेषु कदाचन, मा कर्म फल हेतुर्भू माते संगोस्व कर्मणि। भगवान ने दूसरे अध्याय में यह कह दिया कि कर्म के फल का त्याग जो व्यक्ति है उसके लिए करना ज़रूरी। तो यही कहा, ध्यान से भी कर्म के फल का त्याग है। अगर उसने कर्म के फल का त्याग कर दिया तो प्रभु देखो कितनी सरलता से कहते, त्यागात शांति निरंतरम। त्याग करते ही तुरंत शांति, निरंतर तुरंत शांति प्राप्त हो जाती है। त्यागात शांति निरंतरम, लगातार, एकदम, कोई देरी नहीं लगती। यदि हमने कर्म के फल का त्याग कर दिया तो शांति मिल गई और शांति ही व्यक्ति चाहता है। हम अगला श्लोक पढ़ेंगे। प्रभु किस प्रकार का स्वभाव बनाने के लिए आत्मकल्याण की बात अर्जुन को बता रहे हैं। जहाँ आत्मकल्याण की बात है वहाँ समाज का कल्याण अपने आप हो जाता है, क्योंकि आप सब सुनते हैं, जानते हैं प्रिय छात्रों कि हम सुधरेंगे जग सुधरेगा और हम बदलेंगे जग बदलेगा। भगवान कह रहे हैं भाई अपनी आत्मा का उद्धार कर ले अर्जुन, समस्त बढ़िया हो जाएगा। और आत्मा के उद्धार के लिए भगवान ने इस श्लोक में कुछ सूत्र बताए हैं। अद्वेष्टा सर्वभूतानां मैत्रः करुण एव च निर्ममो निरहंकार समदुख सुख क्षमी। ये सारे व्यवहार की बातें कही गई हैं। भगवान ने कहा अर्जुन तू ऐसा भी नहीं कर सकता, तो देखो ऐसा व्यवहार कर ले। अद्वेष्टा, द्वेष्टा का अर्थ है द्वेष करने वाला, अद्वेष्टा द्वेष न करने वाला। तू किसी से भी ईर्ष्या जलन ना रख। सर्वभूतानाम, सभी प्राणियों के प्रति, चाहे वो कीड़ी मकोड़ी है, चाहे वो हाथी घोड़ा है, तैने अपने पराये का भेद मेट देना है, सबसे प्रेम करना है, शत्रुता नहीं करनी। मैत्रः, मित्रत्व भाव भी रखना है, करुणा है, दया भी करनी है, निर्मम है, ये मेरा है ही नहीं। दो शब्द हैं, निर्मम को निर्दयी भी कहते हैं, लेकिन यह निर्दयी शब्द नहीं है। निर्मम का अर्थ है मम न, जैसे मक्षिकाणाम अभाव है निर्मक्षिकम, तो मम अभाव है मतलब मेरा जो अभाव है, अहम का जो अभाव है, वो निर्मम है, मतलब मेरा कुछ है ही नहीं। निरहंकार है, किसी भी वस्तु का गर्व न करना, घमंड न करना, ये निरहंकार है। यह निर्शब्द का उपसर्ग का प्रयोग है। और फिर आगे कहा प्रभु ने, सम दुख सुख है, सुख में भी समान और दुख में भी समान। और उससे बढ़ करके कह दिया क्षमी। क्षमी, क्षम शब्द से ऋणी प्रत्यय हुआ, जैसे दंडी, गुणी, कवची, शरी, इसी प्रकार क्षमी हो गया। क्षमी माने क्षमा के स्वभाव वाला, कोई कितना ही बड़ा अपराध कर दे उसका दंड तेरे को नहीं देना, तेने तो उसको क्षमा करना है। तो भगवान ने बड़ा सरल सूत्र इस गीता में बता दिया, अर्जुन न किसी से द्वेष करो, सभी प्राणियों से मित्र भाव रखो, सब पर दया करो, किसी भी वस्तु को अपना मत समझो और किसी भी वस्तु पर घमंड मत करो। और ये द्वंद्व का प्रतीक है, सुख है, दुख है, हानि है, लाभ है, जीत है, हार है, ये कहा द्वंद्व, सुख और दुख में, सर्दी और गर्मी में एक हो जा, जीत में हार में एक हो जा, क्षमी और सबके अपराधों को क्षमा करने वाला बन जा। अगर तेरा ऐसा स्वभाव, ऐसी दिनचर्या बन गई तो स्वतः ही तू मेरे को प्राप्त हो जाएगा। प्रिय छात्रों, आज की कक्षा में हमने क्षमी इस श्लोक तक अपना पाठ पढ़ा है। पढ़े गए पाठ का आप व्याकरण की दृष्टि से अपनी उत्तर पुस्तिकाओं में अभ्यास करेंगे और हम अगली कक्षा में फिर मिलेंगे। तब तक जयतु संस्कृतम, जयतु भारती। आप स्वस्थ बने रहें, यही शुभकामनाएं।